Type of customer you should know. So guys now you might be thinking कि यार ये तो वही सेम चीज बताने के लिए आ गया बंदा कि like hot customer, cold customer, warm customer. भाई मेरे इससे कुछ अलग चीजें तो बता यार, इससे अलग चीजें ही बताने वाला हूं मैं इस वीडियो में। और इस वीडियो में मैं कुछ गलतियां बताने वाला हूं कि जो आप लोग गलतियां करते हो while talking to cold customer, while talking to hot customer और व्हाट इज से वार्म customer, ठीक है। तो इसमें आपको गलतियां मिलने वाली है और सिर्फ मैं वार्म हॉट कोल्ड के बारे में बातें करने वाला, कुछ आपको रूल्स भी देने वाला हूं। वो जो मैं, मैं आपको sales के दो इंपॉर्टेंट रूल्स दूंगा इस वीडियो के एंड में। सो वीडियो को एंड तक देखना ताकि आप उन दो चमचमाते रूल्स को लेकर जाओ और अपनी sales को स्काई रॉकेट की तरह इंक्रीज कर पाओ। Alright guys, so again welcome back to my channel. You already know my name, my name is Sid and आपका वेलकम है इस वीडियो में। सो, बिना देरी करते हुए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बहुत सारी वैल्यू आपके सामने शेयर करते हैं। So guys basically you already know कि तीन तरीके के customer होते हैं। पहला होता है हमारा कोल्ड customer, दूसरा होता है हमारा वार्म customer, तीसरा होता है हमारा हॉट customer, ठीक है। तो बेसिकली आप इन तीनों के बारे में जानते थे। कोल्ड customer एक्चुअली होता क्या है, जो कि आपके बारे में बिल्कुल नहीं जानता। They don't know about you, they don't know about your product, they don't care about you, they don't care about your product, that's it, simple. Cold customer वो होते हैं जो मैंने अभी चार आपको पॉइंट्स बताए। बेसिकली सी, आपका सबसे ज्यादा इंटरेक्शन जो होगा वो आपका कोल्ड customer के साथ ही होगा। और सबसे बड़ी गलती लोग sales में क्या करते हैं, वो क्या सोचते हैं कि हर एक customer उनका प्रोडक्ट परचेस कर लेगा। अगर कोई कोल्ड customer उनके पास आता है तो they just try to sell them, they just try to sell them. Even I was one of them यार, मैं भी यही करता था। मेरे पास कोई बंदा आता है, अगर उसका थोड़ा सा इंटेंशन लगता है बाय करने का, मैं सोचता कि यार उसको पुश करके आज तो मैं सेल निकाल लेता हूँ। बट सबसे बड़ी गलती यही लोग करते हैं sales में, customer को, कोल्ड customer को कभी भी हमें सेल नहीं करना। You need to understand. See, अगर आपके पास कोई customer आ रहा है जो कि कोल्ड customer है, आपको वहां पे सेल नहीं करना है, ठीक है। आपको क्या करना है वहां पे, आपको बस अपने बिजनेस के बारे में, अपने प्रोडक्ट के बारे में और अपने बारे में अवेयर करना है और उसको थोड़ा सा नॉलेज देना है और उसको थोड़ा सा लाइक व्हाट से वैल्यू देना है कि उसको टीच करना है एक तरह से कि आप उसको वैल्यू शेयर कर रहे हो अपने बिजनेस के बारे में, अपने प्रोडक्ट के बारे में। एक तरह से मैं अगर मैं सिंपल में बोलूँ तो आप अपने और अपने प्रोडक्ट के बारे में उस बंदे को अवेयर करा रहे हो। उस पॉइंट ऑफ टाइम पे हमारा जो मेन मोटिव है वो सेल करना बिल्कुल भी नहीं है। अगर कोई कोल्ड customer आपके पास आ रहा है, आपका मेन मोटिव सेल करना नहीं है, आपका मेन मोटिव है कि आप उस पर्सन की लाइफ में थोड़ी सी वैल्यू ऐड कर पाओ बाय गिविंग सम नॉलेज और बाय गिविंग सम ई बुक्स। और वहां पे आपको सेल नहीं करना, वहां पे बस आपको अवेयर करना है, थोड़ी सी वैल्यू देनी है, नर्चर करना है, दैट्स इट। सो अगर हमारे पास कोल्ड customer आता है तो हमें एक्चुअली करना क्या होगा उस पॉइंट ऑफ टाइम पे। सी, अगर आपके पास कोल्ड customer आता है तो वहां पे आपको करना है, आपको उनके साथ फेथ बिल्ड करना है, आपको उनके साथ रिलेशन बिल्ड करना है, आपको बस उनको टीच करना है एक तरह से। मैंने बताया ना, अगेन बता रहा हूं मैं आपको, अगर कोल्ड customer आता है आपको वहां पे सेल बिल्कुल नहीं करना, आपको बस कोशिश करना है कि आप उसे थोड़ा सा रिलेशन बिल्ड कर पाओ, थोड़ा सा अपने नॉलेज के बारे में उनको अवेयर कर पाओ, सॉरी अपने प्रोडक्ट के बारे में उनको अवेयर कर पाओ, थोड़ा सा टीच करो उसको, अवेयर करो चीज़ों के बारे में। सी, अगर कोई पर्सन प्रोस्पेक्ट आपसे क्वेश्चन पूछता है, बेशक वो कोल्ड हो या हॉट हो, उस पॉइंट ऑफ टाइम पे आपको बिल्कुल भी लाइक गुस्सा नहीं करना, बिल्कुल भी लाइक एंगर नहीं होना, अगर कोई पर्सन आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है उसका मतलब क्या है कि कहीं ना कहीं उस बंदे का इंटेंशन है आपके प्रोडक्ट को बाय करने के लिए। अगर वहाँ पर थोड़ा सा भी अगर आपने एंगर कर दिया ना, सी आप किसी customer से जीरो पे काम कर रहे हो, वो यहाँ तक आ चुका है और यहाँ पे वो क्लोज होने वाला है। अगर वो यहाँ पे आया है, आपसे क्वेश्चंस पूछ रहा है, उसके बाद आपने गुस्सा कर दिया, तो जो आपने ये मेहनत करी थी सब बर्बाद हो गई। यू नीड टू अंडरस्टैंड, किसी customer से जीरो से मेहनत करने से अच्छा है कि आपने जो यहाँ तक customer यहाँ तक मेहनत कर रखा है, यहाँ तक कवर करके उसको सिंपल क्लोज करो। सो सिंपल था गाइस, ये था आपका कोल्ड customer का। अब हम बात करेंगे वार्म customer के बारे में। तो ये वार्म customer एक्चुअली होते कौन से? Maybe they have been interacting with you और वो लोग आपके बारे में थोड़ा कुछ जानते होंगे, मे बी वो लोग आपके प्रोडक्ट के बारे में भी अवेयर होंगे। सी, जो आपके वार्म customer होते हैं आप उनको सेल कर सकते हो बेसिकली, बिकॉज उनको आपके बारे में थोड़ा आइडिया होता है। क्या पता उन लोगों ने आपका कोई कंटेंट कंज्यूम कर रखा हो in the form of video, in the form of audio, उन लोगों ने कहीं ना कहीं आपके बारे में सुन रखा हो। इट मीन्स कि वो आपको पहले से थोड़ा बहुत जानते हैं, आपके बारे में सुन रखा है। सी, आप वार्म ऑडियंस को सेल कर सकते हो। सी गाइस, मैं क्या करता हूँ, जब भी मुझसे कोई प्रोस्पेक्ट बात करता है कॉल पर, मैं उनसे सिंपल बोलता हूँ कि आपको मेरे बारे में फर्स्ट टाइम कैसे पता चला, कि आपने मुझे फर्स्ट टाइम कहाँ देखा था। फिर मैं देखता हूँ क्या वो पर्सन मुझे अभी दो तीन दिन से फॉलो कर रहा है, मैं उसको सेल करने की कोशिश बिल्कुल भी नहीं करता। बस मैं चाहता हूँ कि मैं थोड़ा सा रिलेशन बिल्ड हो जाए उस बंदे के साथ, ठीक है, और मैं कोशिश करूँ कि उसको थोड़ा सा लाइक एक फेथ बिल्ड कर लूँ सही तरीके से और उसको बाद में क्लोज करूँ। सिंपल, उसको मैं सिखाने की कोशिश करता हूँ, थोड़ा वैल्यू देता हूँ। मेरा वहाँ मेन मोटिव क्लोज करना नहीं है। लेकिन जब मेरे पास कोई वार्म customer आता है और मुझे पता है कि मेरा जो प्रोडक्ट है, मेरा सर्विस है, वो बहुत बढ़िया है और उसके लिए हेल्पफुल है, और मैं अगर यही चीज़ें अपने customer को रियलाइज करा देता हूँ उस पॉइंट ऑफ टाइम पे, देन यहाँ पे ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं आपके customer को क्लोज करने के। मेरे कहने का इतना मतलब क्या है, मेरे कहने का सिंपल मतलब ये है, अगर आपका customer वार्म है और आपका जो प्रोडक्ट है वो अच्छा है उस पर्सन के लिए, देन डेफिनेटली ही और she will gonna buy your product hundred and ten percent sure, ठीक है। इसका मतलब ये है कि आप अपने वार्म ऑडियंस को सेल कर सकते हो, but the main thing is your product, oh sorry, your product should be good, ठीक है, और आपके प्रोस्पेक्ट को भी अच्छा लगना चाहिए। ऑलराइट, तीसरा है हमारा हॉट customer, वो वाला हॉट नहीं, दूसरा वाला हॉट customer, ठीक है। तो तीसरा क्या है हमारा हॉट customer. और हॉट customer एक्चुअली होता कौन है यार? हॉट customer वो होता है जिस बंदे ने या जिस बंदे ने आप पे ऑलरेडी अपना टाइम, मनी, एनर्जी इन्वेस्ट कर रखा है, या फिर उस पर्सन ने आपसे पहले कोई ना कोई सर्विस या प्रोडक्ट परचेज कर रखा है, ठीक है। उसको क्या हम बोलते हैं? आपका हॉट ऑडियंस। इसका मतलब क्या होता है कि एक आप सबसे ज़्यादा इजीली अपने हॉट ऑडियंस या फिर हॉट customer को सेल कर सकते हो। बेसिकली सबसे ज़्यादा आप जो सेल कर सकते हो अपने हॉट ऑडियंस को, just because second sale is the most easiest sale. See, अगर आपका जो, अगर आपने किसी पर्सन को एक प्रोडक्ट सेल कर रखा है और उस प्रोडक्ट से उस बंदे के लाइफ में ड्रास्टिकली चेंज आ रखा है, बहुत अच्छा चेंज आया है, उसको वो प्रोडक्ट काफ़ी अच्छा लगा, देन जाहिर सी बात है वो सेकंड जो प्रोडक्ट होगा वो बहुत जल्दी बाय कर लेगा compare to first one. Then ये वी नीड टू अंडरस्टैंड. और हम बहुत जल्दी तरीके से बहुत ईजिली अपने हॉट ऑडियंस को सेल कर सकते हैं। And you know what guys, एक फैक्ट बता दूं मैं आपको हॉट customer के बारे में। सबसे इग्नोर होने वाले customer होते हैं आपके हॉट customer. हमारे पास हॉट customer होते तो हैं, बट सबसे ज़्यादा हम इग्नोर कर देते हैं उन लोगों को, और कहीं ना कहीं हम cold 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 पे काम करना चालू कर देते हैं। दूसरा फैक्ट ये है कि हम सबसे ज़्यादा जो काम करते हैं अपने कोल्ड customer का काम करते हैं rather than hot customer. Let me tell you something guys, let me tell you something guys, focus on hot customer as well. अपने हॉट customer पे काम करना चालू करो, कोल्ड पे तो आप कमी कर ही रहे हो, जाहिर सी बात है। ऑलरेडी गाइस आपको ये तीन बेसिक डिफरेंस पता चले गए होंगे कि आपका हॉट customer, वार्म customer और आपका कोल्ड customer. आप अंडरस्टैंड करो इस वीडियो से आप क्या वैल्यू लेके जा रहे हो। बेसिकली जब भी किसी पर्सन से बात करो उससे पूछो कि आप मुझे कितने टाइम से फॉलो कर रहे हो, आप मुझे कितने टाइम से जानते हो, आप हमारे सर्विस या प्रोडक्ट के बारे में कितने टाइम से जानते हो। According to MTNUT principle, the trust is the most important factor. अगर कोई पर्सन दो से तीन दिन से फॉलो कर रहा है, it means he or she will not gonna buy your product. But the main thing is, अगर कोई पर्सन वार्म है या हॉट है, then definitely he or she will gonna buy your product. तो customer से पूछो कि भाई आप कितने टाइम से मुझे फॉलो कर रहे हो, ठीक है, ताकि आप उस पर्सन को सही तरीके से सेल कर पाओ। सी अब गाइस दो इंपॉर्टेंट रूल जो कि आपको बहुत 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 ज्यादा हेल्प करने वाले हैं आपकी sales में। The first rule is everyone is not your customer. कुछ लोग बोल रहे हो कि भाई ऐसा थप्पड़ मारूंगा ना तेरे, क्या बताऊं, ये चीज़ तो हमने पहले बहुत बार सुन रखा है। सी सुना मैंने भी है यार, but the main thing is we just try to sell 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 sell. हमें सेल नहीं करना यार, simple. Selling is equal to educating people. जब आप लोगों को एजुकेट करना चालू कर दोगे आप ऑलरेडी सेल कर लोगे। एंड सी अगर कोई क्लोज नहीं होती सेल, वहां पे हमें लाइक डिप्रेस होने की जरूरत नहीं है, हमें अपने ऊपर प्रेशर नहीं डालना है, हमें बस ये देखना है कि everyone is not our customer. पहले customer को क्वालिफाई करो। मैंने आपको बता रखा है कि customer को क्वालिफाई किस तरीके से किया जाता है। दोबारा बता देता हूँ, जब आप customer क्वालिफाई करते हो दो स्टेप से, क्या उसका इंटरेस्ट है, क्या उसका पॉकेट है परचेज करने के लिए, अगर ये दोनों चीज़ें सही है तो customer आपका क्वालिफाई है। और वहाँ पे अगर आप उस customer को क्लोज कर सकते हो बहुत ईजी तरीके से, बट वहाँ पे फिर आपका ऑब्जेक्शन हैंडलिंग मैटर करता है। ऑब्जेक्शन हैंडलिंग के ऊपर काफ़ी सारी वीडियो ऑलरेडी मैंने बना रखी है। सो गाइस मैंने बता दिया आपको। और जो दो रूल मैं बता रहा था आपको, पहला रूल क्या है, everyone is not your customer. और जो सेकंड रूल ये है, don't try to sell cold customer. कभी भी कोल्ड customer को सेल करने की कोशिश मत करो। अगर आप सेल करोगे customer को लूज कर दोगे, बड़ा गंदा लूज किया ना। ऑलराइट गाइस, तो आज के लिए इतना ही। आई होप कि ये वीडियो आपको काफ़ी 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 ज़्यादा वैल्यूएबल लगी हो। एंड में बस ये लेसन लेके जाओ, customer से बात करो, पता करो वो कोल्ड है, हॉट है या वार्म customer है, उसके अकॉर्डिंग customer को सेल करना चालू करो। सो ऑलराइट गाइस, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ यार शेयर कर देना। रात में वीडियो बना रहा हूँ मैं, एफर्ट लगा रहा हूँ आप लोगों के लिए, प्लीज़ इसको शेयर करो अपने व्हाट्सएप स्टेटस पे, अपने ग्रुप्स में, ताकि और लोगों को, जैसे आप इस वीडियो से वैल्यू ले रहे हो, आपको भी इस वीडियो के थ्रू आपको उन लोगों को भी हेल्प मिले, ताकि वो अपनी sales को, अपनी नॉलेज को, अपनी व्हाट इज इनकम को सही तरीके से इंक्रीज कर पाए। Alright guys, thank you so much, bye bye, take care, like, subscribe, comment, share. Thank you so much guys, all cheers.